Lever की unlimited power होती है। Lever की हेल्प से ट्रेन को भी एक अकेला इंसान धक्का लगा सकता है, बट यह पॉसिबल कैसे है? एक एग्जांपल से समझते हैं। Lever की एक साइड में 10 केजी वजन रखते हैं। यदि इस वेट को 5 केजी से लिफ्ट करते हैं तो हमें 5 केजी साइड में लीवर की लेंथ को 10 केजी साइड से डबल करना होगा वेट को बैलेंस करने के लिए। यदि 50 केजी वजन को 5 केजी से बैलेंस करना होगा तो हमें ज़्यादा लॉन्ग लीवर की ज़रूरत होगी। यदि इसको थोड़ा मॉडिफाई करके समझते हैं तो इस टाइप का एक Lever मैकेनिज्म बनाते हैं। इस पर फोर्स लगाने के लिए थोड़ा सा इसको और मॉडिफाई कर लेते हैं। दूसरी साइड में भी सेम ऐसा ही लीवर बनाते हैं, लेकिन यहाँ पे क्रैंक की लेंथ को डबल कर देते हैं। यदि छोटे लीवर पर हम 2 केजी वजन रखते हैं यहाँ पर, तो हमें यहाँ पर 4 केजी वजन को उठाने जितना फोर्स मिलेगा और यह फोर्स इस बड़े लीवर पर लगेगा। सिंपल लैंग्वेज में कहें तो हमने 2 केजी से 4 केजी वजन को उठाने जितने फोर्स को छोटे लीवर से बड़े लीवर की तरफ ट्रांसफर कर दिया। अब यदि हमें फोर्स कंटिन्यू चाहिए बड़े लीवर की तरफ तो हम यहाँ पे टीथ बढ़ाते जाएंगे और कंटिन्यूस पावर का ट्रांसफर चलता जाएगा। और इसी लीवर के मैकेनिज्म को समझकर ये gear system में बदल गया और आज के टाइम में हमारे पास में बेहतरीन गियर है जिसके बारे में हमने लास्ट वीडियो में बात की थी। और लास्ट वीडियो में हमने जब गियर रेशियो निकाला था तब यही देखा था कि जब हम छोटे गियर से बड़े गियर को रोटेट करवाते हैं तो हमें टॉर्क ज्यादा मिलता है, जिसको मेरे ख्याल से आप अच्छे से समझ गए होंगे। इसी सिस्टम को यूज में लेकर gear system develop हुआ। मानकर चलते हैं यह गाड़ी का इंजन है जो एक फिक्स स्पीड पे चल रहा है और जब गाड़ी का इंजन स्टार्ट होता है तब से लेकर जब तक वह बंद होता है तब तक कॉन्टिन्यूसली चलता ही रहता है। तो इस gear system की हेल्प से हम इंजन की पावर को कंट्रोल कर सकते हैं। गाड़ी की स्पीड को कम ज्यादा करना, न्यूट्रल करना, यह सब gear system से ही कंट्रोल किया जाता है। इसको थोड़ा समझते हैं। इस गियर को डायरेक्ट इंजन से पावर मिलती है तो यह इंजन की स्पीड में ही रोटेट करता है हमेशा। उसके बाद में नीचे की तरफ एक काउंटर शाफ्ट लगाते हैं जिस पर कुछ ऐसे गियर लगे रहते हैं और इस शाफ्ट को भी कॉन्टिन्यूसली इंजन से पावर मिलती रहती है। उसके बाद में लास्ट शाफ्ट आती है जो ड्राइव शाफ्ट होती है, जो इंजन की पावर को गाड़ी के व्हील्स तक पहुंचाती है। ड्राइव शाफ्ट पर एक गियर लगाते हैं जो फ्रीली रोटेट करता है शाफ्ट पर, और इसके साथ में ही शाफ्ट के ऊपर एक छोटी शाफ्ट लगाते हैं जिसको क्लच लीव बोलते हैं, जो ड्राइव शाफ्ट के साथ में रोटेट करती है, लेकिन यह लेफ्ट राइट मूव कर सकती है। अब इंजन को ऑन करते हैं और गाड़ी फिलहाल न्यूट्रल पोजीशन में है। यदि हमें एक नंबर गियर लगाना है तो इस क्लच लीव को स्लाइड करके इस गियर के टीथ में ऐसे सेट कर देंगे और इंजन की पावर कुछ इस तरीके से ट्रांसफर होने लग जाएगी। इस छोटे गियर में 20 टीथ है और बड़े में 40, यानी गियर रेशियो 1:2 हो जाएगा, जिसका मतलब है जब छोटा गियर दो बार रोटेट करेगा तब बड़ा गियर एक बार रोटेट करेगा, यानी आउटपुट में स्पीड कम हो रही है। दो नंबर गियर लगाना हो तो क्लच लीव पर एक और गियर लगाते हैं जो कुछ ऐसे लेफ्ट राइट मूव कर सकता है क्लच लीव पर। क्लच लीव को इस गियर से बाहर निकालते हैं और इन दोनों गियर को मैश कर देते हैं।
अब कुछ इस तरीके से पावर आउटपुट में जा रही है। इन दोनों गियर के गियर रेशियो इक्वल है तो आउटपुट में स्पीड थोड़ी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। अब तीन नंबर गियर लगाना हो तो इंजन की शाफ्ट को डायरेक्ट ड्राइव शाफ्ट से कनेक्ट कर देंगे क्लच लीव की हेल्प से, जिससे इंजन की शाफ्ट और ड्राइव शाफ्ट की स्पीड बराबर हो जाएगी और गाड़ी की स्पीड और तेज हो जाएगी। इस gear system को sliding mesh transmission बोलते हैं, लेकिन इन गियर की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। जब तक क्लच लीव और इस गियर की स्पीड बराबर नहीं हो जाती तब तक क्लच लीव सही से मेश हो नहीं पाता और गियर लगाते टाइम एक तो गियर बहुत मुश्किल से लगते हैं और बहुत आवाज़ भी करते हैं, इसलिए constant mesh transmission develop हुआ। इन गियर का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर से लिखना। ड्राइव शाफ्ट पर जितने भी गियर लगे हैं वह फ्रीली मूव करते हैं, जैसा कि आप देख रहे हो। यह सभी शाफ्ट पर कोई फोर्स नहीं लगा रहे हैं। यदि इस बोतल पर हम एक लकड़ी के केप को घुमा घुमा कर टाइट कर देंगे तो बोतल और केप साथ में रोटेट करेंगे, तो ऐसा ही यहाँ पर होता है। किसी भी गियर को शाफ्ट से कनेक्ट करने के लिए हम एक ऐसे कनेक्टर को शाफ्ट और गियर के बीच में टाइट कर देते हैं, जिससे गियर का शाफ्ट से कॉन्टेक्ट बन जाएगा और आउटपुट में पावर जाने लगेगी। सेम ऐसा ही सेकेंड और थर्ड गियर में भी होगा। फोर्थ गियर में input and output shaft direct connect हो जाएगी, लेकिन इस कनेक्टर की हेल्प से गियर को कनेक्ट करना इतना आसान काम नहीं है, इसलिए यहाँ पर एक बेहतरीन मैकेनिज्म यूज होता है। हर गियर के साथ में एक सिंक्रोनाइजर लगा रहता है जो यहाँ से कुछ कोन शेप में होता है और ऊपर की तरफ टीथ बने रहते हैं। इसके अलावा ड्राइव शाफ्ट पर एक हब को सेट करते हैं जो शाफ्ट के साथ में रोटेट करता है और हब के ऊपर एक स्लीव लगी रहती है जो लेफ्ट राइट मूव कर सकती है। यदि स्लीव सिंक्रोनाइजर कोन और हब को कनेक्ट कर देगी तो इंजन की पावर आउटपुट में जाने लग जाएगी, लेकिन प्रॉब्लम फिर से वही है कि इसको स्मूथली कैसे कनेक्ट किया जाए। तो इसके लिए सिंक्रोनाइजिंग रिंग को काम में लिया जाता है, जिसमें ऐसा फ्रिक्शन कोन होता है और यह कुछ इस तरीके से मूव कर सकती है, जो ठीक एक कनेक्टर की तरह काम करती है जो अभी कुछ देर पहले अपन ने देखा था। दोस्तों, आप भी यदि 3D animation के इस बेहतरीन और मार्केट की सबसे डिमांडिंग स्किल को सीखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में कोर्स का लिंक दिया हुआ है। हमने कोर्स को बहुत बेहतरीन तरीके से डिजाइन किया है और इस एनिमेशन को सिखाने में हमने कोई कमी नहीं छोड़ी है। हमारी तरफ से आपको फुल सपोर्ट रहेगा। So you are most welcome to our 3D community. Now back to the point. अब इस चीज़ को देखना इंटरेस्टिंग होगा कि यह गियर कैसे स्पीड में मैश होते हैं। एक नंबर गियर लगाने से पहले हम क्लच प्रेस करते हैं तो काउंटर शाफ्ट भी रुक जाएगी और आसानी से गियर लग जाएगा और क्लच छोड़ते ही गाड़ी चलने लगेगी। लेकिन दो नंबर गियर लगाने से पहले हम फिर से क्लच प्रेस करते हैं और इस कंडीशन में ड्राइव शाफ्ट भी रोटेट कर रही है और काउंटर शाफ्ट भी रोटेट कर रही है और हम चाहते हैं कि एक नंबर से दो नंबर गियर यह दोनों शाफ्ट रुकने से पहले ही लग जाए ताकि गाड़ी अपनी कंटिन्यू स्पीड आगे बढ़ाती रहे और कोई झटका भी ना लगे, स्मूथ गियर लग जाए। अब जब हम गियर लगाते हैं तो स्लीव को इधर मूव करते हैं तो स्लीव के टीथ सिंक्रोनाइजिंग रिंग पर जाकर फोर्स लगाते हैं। जो सिंक्रोनाइजिंग रिंग होती है वह एकदम फ्रीली रोटेट करती है जब तक उसको गियर के कोन पर टाइट ना किया जाए। जब स्लीव का फोर्स सिंक्रोनाइजिंग रिंग पर लगेगा तो स्लीव के टीथ सिंक्रोनाइजिंग रिंग के साथ में मैच हो जाएंगे और अब स्लीव synchronizin रिंग पर फोर्स लगाएगी और synchronizin रिंग गियर के कोन पर, जिससे synchronizin रिंग कोन पर टाइट होने लगेगी और फिर गियर और synchronizin रिंग की स्पीड बराबर होने लग जाएगी। और जैसे ही स्पीड बराबर होगी तो स्लीव थोड़ी सी इधर मूव करेगी और गियर से अपना कॉन्टेक्ट बना लेगी और ड्राइव शाफ्ट का कनेक्शन गियर से हो जाएगा। और अब क्लच पेडल छोड़ते ही इंजन की पावर आउटपुट में ट्रांसफर होने लग जाएगी। तो इस तरीके से स्मूथली गियर को कनेक्ट किया जाता है। यहाँ पर जितने भी गियर है उनके साथ में ऐसा ही सिस्टम लगा रहता है। तो जब हम गियर लगाते हैं तो एक्चुअल में गियर नोच से स्लीव को मूव करते हैं गियर से कॉन्टेक्ट बनाने के लिए। गाड़ियों में पाँच नंबर गियर और बैक गियर का मैकेनिज्म थोड़ा सा अलग होता है। पाँच नंबर गियर में स्लीव इस बड़े गियर को छोटे गियर से कनेक्ट कर देती है, जिससे गाड़ी की स्पीड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। गाड़ियों में बैक गियर के लिए थ्री गियर सेट यूज में लेते हैं और गियर के टीथ भी एकदम स्ट्रेट होते हैं और कोई synchronizin रिंग भी यूज नहीं होती है। इसलिए बैक गियर जब कनेक्ट होता है उससे पहले जरूरी है कि गाड़ी की शाफ्ट एकदम रुकी हुई हो, अदरवाइज आवाज भी करेगा और लगेगा भी नहीं। यह थ्री gear system कैसे काम करता है इसके लिए आप पिछले वीडियो को जरूर से देखना। तो दोस्तों इस तरीके से गाड़ियों का gear system काम करता है। दोस्तों यदि आप 3D animation की स्किल को सीखना चाहते हो तो कोर्स का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यदि वीडियो आपको पसंद आया तो चैनल पर विजिट करके और भी ऐसे वीडियोस को आप एंजॉय कर सकते हो। Thank you.